Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आज मैं आपके साथ एक और प्रोडक्ट का review शेयर करने जा रही हूँ। तो गाइस आज मैं जिस प्रोडक्ट का review आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये है face wash. तो इस face wash का फुल review शेयर करूँगी, इसके साथ मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। तो वीडियो में एंड तक बने रहना। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो चलिए गाइस बढ़ते हैं हम आज की वीडियो की ओर। तो गाइस ये है ozone complexion brightening face wash for a bright glowing complexion. तो गाइस मैंने इसकी ozone की जो स्क्रब है उसका review ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोड किया हुआ है। अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो आपको उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और यहीं पे आपको स्क्रीन पे भी मिल जाएगा। अगर आप उस वीडियो को चेकआउट करना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। और गाइज़ इस वीडियो में एंड में मैं आपके साथ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगी। तो गाइस ये चीज़ इन्होंने complexion brightening face wash mention किया हुआ है। Then इसके बैक साइड पे इन्होंने मेंशन किया हुआ है इसकी शेल्फ लाइफ और इसकी manufacturing date and market price. यहाँ पे इन्होंने नेट वेट मेंशन किया हुआ है 100 ग्राम। मैन्युफैक्चरिंग डेट जो है वो मार्च 2022 है और इसी के साथ जो इसका प्राइस है वो टू फिफ्टी रुपीज़ है एंड इसकी शेल्फ़ लाइफ आपको ईजीली थर्टी सिक्स मंथ मिल जाती है। तो शेल्फ़ लाइफ इसकी काफ़ी ज़्यादा मिल जाती है आपको। और गाइस आप देख सकते हैं ये प्रोडक्ट जो है वो ट्यूब की फॉर्म में है और मैंने इसे गाइस ऑनलाइन बाय किया था। मैंने नायका नायका हॉल ऑलरेडी अपना शेयर किया हुआ है अपने चैनल पे। अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो गाइस अगर मैं इस प्रोडक्ट की बात करूँ तो ये प्रोडक्ट आपको ट्यूब की फॉर्म में मिलेगा। इसके इसके ऊपर कोई भी कार्डबोर्ड की पैकेजिंग नहीं थी और इजीली कैरी कर सकते हैं। ट्रैवल फ्रेंडली प्रोडक्ट है एंड स्क्रू कैप है इसका जो इजीली ओपन नहीं होगा। और गाइस अगर मैं इस इस ब्रांड की बात करूँ तो ये ozone का ब्रांड है जो जिसकी मैंने स्क्रब का review भी आपके साथ ऑलरेडी शेयर किया हुआ है। मैंने इसके दो प्रोडक्ट बाय किए थे, एक face wash और सेकंड मैंने स्क्रब। तो गाइज़ अगर हम इस ozone के face wash की बात करें तो यहाँ पे इन्होंने इंग्रेडिएंट इसके मेंशन नहीं किए हुए कि क्या क्या इंग्रेडिएंट्स इसमें इन्होंने ऐड किए हुए हैं। तो जो चीज़ मुझे इनकी अच्छी बिल्कुल नहीं लगी। और इसी के साथ ही गाइस यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है how to use, वो मैं आपको बता देती हूँ। Add a few drops of water to the face wash and work up a good lather on the palm, apply all over your face and neck, rinse off with water and pat dry. तो आपको इसे डायरेक्ट अपने फेस पे अप्लाई नहीं करना, आपको पहले अपने हाथ पे डालना है एंड उसके बाद आपको इसे हल्का सा लेदर होने तक अपने हाथ पे ही इसे हल्के हाथों से मसाज करना है ताकि ये face wash लेदर करे, उसके बाद अपने फेस पे अप्लाई करना है। तो लेदर करता है ये प्रोडक्ट जो face wash है। तो इसी के साथ अगर हम इसकी फ्रेगरेंस की बात करें तो गाइस इसकी फ्रेगरेंस भी ठीक ठाक है, अच्छी है इसकी फ्रेगरेंस। और अभी मैं आपको इसे ओपन करके दिखा देती हूँ इसका टेक्सचर और इसका कलर। तो गाइस जो ये face wash है ये जेल फॉर्म में है, थोड़ा सा रनिंग फॉर्म में है, बहुत ज़्यादा नहीं बट हल्का सा रनिंग फॉर्म में है। और कलर आप देख सकते हैं, लाइट पिंक बोल सकते हैं या फिर आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, बिल्कुल ऐसा ही इसका कलर है। तो मैंने आपको face wash का टेक्सचर भी दिखा दिया, कलर भी दिखा दिया। अब मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करती हूँ। तो गाइज़ अगर मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करूँ, स्क्रब के साथ हो या फिर ozone का जो face wash है इसके साथ, ऐसा मुझे इन इन दोनों प्रोडक्ट को यूज़ करके नहीं फील हुआ कि मैं इन्हें सेकंड टाइम बाय करना चाहूँगी, क्योंकि मैंने इसके पहले बहुत सारी वीडियोस अपने चैनल पे अपलोड की हुई हैं जिनमें मैंने आपके साथ बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे जो face wash हैं, जैसे वाओ का विटामिन सी face wash है और भी काफ़ी face wash है जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, जिनके साथ मेरा एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा अच्छा रहा है। तो हो सकता है ये प्रोडक्ट आपको अच्छा लगे बट मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ अच्छा नहीं रहा, उतना अच्छा नहीं रहा, ठीक ठाक सा रहा। बट ये नहीं है कि मैं इसे सेकंड टाइम बाय करना चाहूँगी, क्योंकि मैंने इसके पहले वाओ का face wash यूज़ किया, इसके बाद हिमालय का यूज़ किया, निविया का यूज़ किया, तो वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे इस वाले जो face wash की कंपेयर। तो गाइस मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ अच्छा नहीं रहा, आपका हो सकता है अच्छा हो। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। तो गाइस अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो गाइस मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो के साथ।